Good morning children. Let's begin lesson five air water and weather. इस लेसन में हम देखेंगे कि सूरज कैसे मौसम और तापमान बदलता है, हवा और पानी की क्या इम्पोर्टेंस है और पीने के लायक पानी कैसे बनाया जा सकता है। Let's see.
Observe the water cycle and give the answer in one word for following sentences. Water gets heated by the sun and rises up as water vapor. Water vapors form clouds. Water droplets from clouds fall as rain. सूर्य की किरणों से पानी गर्म होता है और भाप बनकर ऊपर उठता है। भाप बादल बनाते हैं, पानी की बूंदें बादल बनकर बारिश करती हैं, इसे वाटर साइकिल कहते हैं और यह चक्र चलता रहता है। क्या आपने कभी मौसम को बदलते हुए देखा है? मौसम उस दिन की अलग अलग कंडीशन होती है जो तापमान, दाब और हवा की रफ्तार से नापी जाती है। अलग अलग मौसम में दिन का तापमान अलग अलग होता है। जैसे गर्मी के दिन गर्म होते हैं, बारिश में कितनी बार तेज हवाएँ चलती हैं आदि। The sun causes changes in weather. हर ऋतु में मौसम अलग होता है और यह इस सूरज के कारण होता है। भारत में तीन तरह की ऋतुएँ होती हैं। वर्षा ऋतु में मौसम ह्यूमिड या चिपचिपा होता है, गर्मी में गर्म और ठंड में ठंडा होता है। मौसम हर घंटे बदलता रहता है और हमारे देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग समय पर अलग अलग मौसम सूरज की अलग पोजीशन की वजह से देखने को मिलता है। Sun causes changes in temperature. तापमान सूरज की वजह से बदलता है। दोपहर दिन का सबसे गर्म समय होता है क्योंकि इस समय सूरज की किरणें सीधी पड़ती हैं। इसकी तुलना में सुबह और शाम के वक्त मौसम ठंडा होता है क्योंकि सूरज की किरणें टेढ़ी होती हैं। Sun causes winds to blow. सूरज की वजह से तेज हवाएँ चलती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब ज़मीन गर्म होती है तब उसके आसपास की हवा भी गर्म होती है और वह ऊपर उठती है। उसकी जगह लेने के लिए ठंडी हवा उस तरफ बढ़ती है। हवा के इस मूवमेंट की वजह से आंधी आती है। Sun causes changes in states of water. पानी तीन फॉर्म में होता है, सॉलिड, लिक्विड, गैस। इन तीन फॉर्म को बनाने में सूरज मदद करता है। ये तीनों फॉर्म एक साथ वाटर साइकिल में देखे जा सकते हैं।
Activity one, how temperature causes changes in the states of water. हम देखते हैं पहले स्टेप में कि पानी को किसी कंटेनर में गर्म करते हैं, तब देखा जाता है कि पानी भाप बनकर ऊपर उठता है। स्टेप टू, पानी ठंडा जब हो जाता है तो वापस बूंदों में बदल जाता है और ढक्कन के नीचे इकट्ठा हो जाता है। स्टेप थ्री, हम इस पानी को किसी आइस ट्रे में लेते हैं और उसे फ्रीजर में रख देते हैं। कुछ घंटों के बाद हम देखते हैं कि यही पानी बर्फ़ बन जाता है। इसका क्या मतलब है कि टेम्परेचर पानी की अलग अलग दशाओं को दर्शाता है। Air, हम सभी जानते हैं कि मानव जीवन को जीवित रह, रहने के लिए हवा आवश्यक है और यह हमारे चारों तरफ है। हवा में जर्म्स, धूल के कण और धुआँ भी मौजूद होता है। तेज हवाओं को आंधी कहते हैं और जब यह बहुत तेज होती है तो तूफान का रूप ले लेती है। Hot and cold air activity two. एक बॉटल के ऊपर एक बलून लगाकर उसे एक बर्नर पर रखें और कुछ समय के बाद बलून फूलना शुरू हो जाता है। बॉटल में मौजूद हवा गर्म हो गई है और इस वजह से ऊपर की ओर उठती है। तो इससे क्या सिद्ध होता है कि गर्म हवा ऊपर उठती है और यही गर्म हवा बलून को फुलाती है। अगर यही एक्टिविटी हम ठंडे पानी के साथ करेंगे तो बलून नहीं फूलेगा क्योंकि ठंडी हवा भारी होती है और ऊपर की तरफ नहीं उठती। सी ब्रीज, दिन के समय ज़मीन गर्म हो जाती है और उसके आसपास की हवा भी, जिस कारण वह ऊपर उठती है, लेकिन समुद्र के ऊपर की हवा ठंडी है और वो इस खाली जगह को भरने के लिए ज़मीन की तरफ आती है, जिसे श्री सी ब्रीज कहते हैं। यह सिर्फ दिन के समय होती है। लैंड ब्रीज, वहीं रात के समय ज़मीन जल्दी ठंडी हो जाती है, लेकिन समुद्र अभी भी गर्म है, इसलिए ठंडी हवा ज़मीन से समुद्र की ओर चलती है, जिसे लैंड ब्रिज कहते हैं और यह रात को होती है। धरती का करीब करीब थ्री फोर्थ हिस्सा नदी, झील और समुद्र के रूप में पानी से भरा है। पानी अपना रूप ठंडा और गर्म करने पर बदलता है। एवोपरेशन, वाष्पीकरण। सूरज पानी को गर्म करता है और उसे भाप में बदलता है, इसे एवोपरेशन कहते हैं। एवोपरेशन और तेज होगा अगर कुछ कंडीशन है जो बताई गई है। देखिए, टेम्परेचर ज़्यादा हो, पानी जिस सतह पर फैला है वह काफ़ी बड़ा हो, हवा सूखी हो और बहुत तेज आंधी चल रही हो। वाटर वेपर से बादल, धुंध, ओस, कोहरा और बर्फ भी बनती है। कंडेंसेशन, जब गर्म भाप, जिसे स्टीम भी कहते हैं, ठंडी होती है और वापस पानी की बूंदों में बदलती है, उसे कंडेंसेशन कहते हैं। बादल इसी तरह बनते हैं। जब घने बादल बिल्कुल सतह के पास बने तो वो धुंध बनाते हैं। जब पानी की बूंदें ठंडी जगह से गुजरती हैं तो वो ओलों में बदल जाती हैं। जब तापमान बहुत कम हो, तब पानी की बूंदें जमकर बर्फबारी करती हैं और जब रात में गर्म हवा सतहों पर किसी ठंडी चीज़ से टकराती है तो वो ओस बनती है। इम्प्योरिटीज़ इन Water पानी में कुछ प्रकार की गंदगियाँ होती हैं, जैसे कीटाणु, घुलने वाली गंदगी और ऐसी गंदगी जो खुली आँखों से भी देखी जा सकती हो। प्यूरिफिकेशन ऑफ Water, सेडिमेंटेशन इसमें हम पानी को कुछ समय के लिए बिना हाथ लगाए छोड़ देते हैं, जिससे सारी गंदगी नीचे बैठ जाती है और ऊपर जो पानी बचता है उसे निकाल लिया जाता है, जिसे डिकंटेशन या छानना कहते हैं। फिल्ट्रेशन वो होता है जिसमें फिल्टर पेपर का इस्तेमाल ना घुलने वाली गंदगी निकालने के लिए होता है। ज़्यादातर बोरिंग या हैंड पंप के पानी को साफ करने के लिए यही किया जाता है। अगर पानी में ऐसी गंदगी मौजूद है जो घुली हुई है, तब हम पानी को उबाल कर या उसमें क्लोरीन मिलाकर उसे साफ कर सकते हैं। अंडरग्राउंड Water बारिश में गिरा हुआ पानी जब ज़मीन में रिसकर पत्थरों के ऊपर इकट्ठा होता है, उसे अंडरग्राउंड Water कहते हैं। कुएँ और ट्यूबवेल बनाकर यह पानी निकाला जा सकता है। वहीं रेगिस्तान में इसकी मात्रा बहुत कम होती है।
तो बच्चों, हमने इस लेसन में देखा कि water cycle, land bridge, sea bridge और स्टेट्स ऑफ Water क्या होता है और इसे हमने अलग-अलग एक्टिविटीज के थ्रू भी देखा है। Thank you, have a great day.